Management की क्या इंपॉर्टेंस है, Management की क्या इंपॉर्टेंस है। सिंपल सी बात है, किसी भी सिस्टम में से, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे बिजनेस है, चाहे वो नॉन बिजनेस है, अगर आप हर जगह से अगर Management को हटा दो तो बाकी क्या रहने वाला है, जीरो रहने वाला है। तो ये टॉपिक अगर आपको एग्जाम में भी स्टडी करने को या लिखने को कहा जाता है कि anything minus management is equal to zero, इसको डिफाइन कीजिए, तो आप समझ लेना कि आपको Management की इंपॉर्टेंस राइट डाउन करनी है, Management की इंपॉर्टेंस बतानी है आपको, Management की सिग्निफिकेंस बतानी है। तो फर्स्ट पॉइंट हमको क्या है पढ़ने को मिलता है कि management helps in the achieving group goals. ये बात मैंने आपको पहले भी बता दी थी कि Management ग्रुप के जो गोल्स है उनको तो अचीव कराता ही है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्रोडक्शन कर पाएगा, परचेज डिपार्टमेंट परचेज कर पाएगा, पर इनका जो कॉमन गोल है वो भी अचीव हो जाता है। तो Management हेल्प करता है ग्रुप के गोल्स को अचीव करने में। Second point, management increases efficiency. जो मैनेजर होगा, जो इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी के अंदर काम करेगा, वो रिसोर्सेज का बहुत अच्छे से यूज करने वाला है, जिसकी वजह से man power, machine, material, money कभी भी वेस्ट नहीं होने वाली। तो एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस के अंदर अपने को काम करना है, तो जब भी ये कोई मैनेजर इस तरीके से काम करेगा तो रिसोर्सेज का वो प्रॉपर यूटिलाइज करने वाला है। तो रिसोर्सेज को अगर आप प्रॉपर यूटिलाइज करना चाहते हो तो Management होना बहुत जरूरी है। तो so there is importance of management. Third point, management creates the dynamic organisation. Management एक डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट कर देता है। देखो, हर इंसान का नेचर होता है, हम जब भी कुछ चेंजेस को देखते हैं, परिवर्तन को देखते हैं, तो हम उसका विरोध करते हैं। हमको चेंजेस बहुत जल्दी से एक्सेप्ट नहीं होते। ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी चेंजेस होते रहते हैं। जब भी चेंजेस होने की बात होती है, एम्प्लॉइज हमेशा प्रोटेस्ट करते हैं, एम्प्लॉइज हमेशा प्रोटेस्ट करते हैं, चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं करते। अब Management को क्या चाहिए होता है, एम्प्लॉइज बहुत जल्दी चेंजेस को एक्सेप्ट कर लें, इसलिए Management को हर टाइम एक्टिव रहना पड़ता है। Management को टाइम से पहले ही एम्प्लॉइज को मेंटली प्रिपेयर रखना पड़ता है। इसलिए वो क्या करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस करते रहते हैं, एम्प्लॉइज को ट्रेनिंग देते रहते हैं, उनको मेंटली एक्सेप्टेंस के लिए भी रेडी रखते हैं, ताकि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आने वाले चेंजेस को वो बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर ले। इसलिए Management की बहुत ज्यादा जरूरत है। क्यों? क्योंकि एम्प्लॉइज जो चेंजेस हैं उसको प्रोटेस्ट ना करें, उसका विरोध ना करें। क्योंकि कभी-कभी हमने देखा है कि कुछ भी जब कुछ नया होता है तो लोग क्या करते हैं, विरोध करते हैं, हड़ताल कर देते हैं, तालाबंदी कर देते हैं, सड़कों के ऊपर जाम लगा देते हैं। तो चेंजेस का प्रोटेस्ट ना हो, चेंजेस का विरोध ना हो, हमको इसके लिए Management की जरूरत होती है। Next point is the management helps in achieving personal objectives. Personal objectives को भी पूरा करने के अंदर Management हेल्प करती है। पर्सनल ऑब्जेक्टिव के अंदर मैंने आपको पहले बताया क्या क्या फाइनेंशियल नीड्स भी हमारी पूरी होंगी, सोशल नीड्स भी हमारी पूरी होंगी और हायर लेवल नीड्स भी पूरी होने वाली है। तो ये पॉइंट हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, कहां पर, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ Management में।
देन लास्ट टॉपिक, हम लास्ट पॉइंट हम डिस्कस करने जा रहे हैं, management helps in the development of society. Society को डेवलप करने के अंदर भी मैनेजमेंट काम करती है। ये टॉपिक हमने कहां स्टडी किया था? Social objectives of management. Social objectives के अंदर हमने क्या डिस्कस किया था कि जब जब मैनेजमेंट अच्छे से काम करती है तो लोगों को नौकरियां मिलती हैं, अडल्ट्रेशन नहीं होता, अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट मिलते हैं, पॉल्यूशन नहीं होता, और कहीं ना कहीं लोगों का जो जीवन जीने का जो स्तर है, लो लाइफ का जो स्टैंडर्ड है, वो भी इंप्रूव हो जाता है। तो डेफिनेटली मैंने आपको बता दिया है इस पूरी की पूरी वीडियो के अंदर कि मैनेजमेंट का क्या मीनिंग है। मैनेजमेंट की मैंने आपको एक डेफिनेशन सिंपल सी लैंग्वेज में भी बताई थी। मैनेजमेंट रियलिटी में दूसरों लोगों के साथ मिलकर काम करने और उनसे काम करवाने की कला है। अगर आप दूसरे लोगों के साथ काम निकलवाना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमें उनको काम करके दिखाना पड़ेगा कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम भी काम कर रहे हैं, तो वो डेफिनेटली बहुत जल्दी काम करते हैं। तो फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया था मैनेजमेंट के अंदर ही एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस, ये दोनों टॉपिक, ये दोनों पॉइंट्स एक मैनेजर के अंदर होने बहुत जरूरी हैं। मैनेजमेंट के फीचर्स डिस्कस किए, फीचर्स के बाद हमने डिस्कस किया मैनेजमेंट के ऑब्जेक्टिव्स, देन लास्ट टॉपिक हमने डिस्कस किया कि मैनेजमेंट के क्या इंपॉर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है। तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में काफी सारी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक भी दिए हुए हैं, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।